bollywood के स्टार anupamkher अपनी नई film the accidental of prime minister को लेकर काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रहे हैं। जी हां, वैसे तो ये film कहीं ना कहीं देखी जाए तो कुछ सत्य घटनाओं पर आधारित है, लेकिन इस film को लेकर काफ़ी सारे वाद विवाद और काफ़ी सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं। उन्हीं सवालों का जवाब देते हुए नजर आए हैं anupamkher. चलिए दिखाते हैं इस वीडियो के जरिए क्या कहा उन्होंने अपनी film को लेकर के।
Anupam Kher, the playing the role of Doctor Manmohan Singh in Accidental Prime Minister. कल हमने ट्रेलर रिलीज़ किया इसको आ, कम डेढ़ साल पहले मेरे पास आ, ये कल मैंने ट्रेलर के थ्रू भी आ, बोला, मैंने आ, ट्रेलर के रिलीज़ के दौरान भी मैंने बोला था कि डेढ़ साल पहले मेरे पास ये आ, सुनील साहब, सुनील बोहरा साहब और विजय गोटे जी आए थे अशोक पंडित के थ्रू ये कहानी आ, सुनाने के लिए। मेरा पहला रिएक्शन था कि मैं ये film ना करूं, not because of anything else but because I felt that political film होगी, कंट्रोवर्सी होगी, मैं क्या इसमें करूंगा। बट फिर मेरे अंदर के एक्टर ने uh, एक दिन न्यूज़ टेलीविज़न न्यूज़ पर डॉक्टर manmohansingh को चलते देखा और मैंने कहा कि in case if I ever thought of doing this role तो मैं कैसे करूँगा। तो जब मैं थोड़ा चला तो मुझे लगा कि ये तो बहुत डिफ़िकल्ट है उनकी तरह चलना या उनके भाव भंगिमाएँ दर्शाना। तो मैंने आ, उसको चैलेंज में लेते हुए फिर मैंने उनसे कहा कि मुझे आप स्क्रिप्ट दे दीजिए, और स्क्रिप्ट पढ़ा और फिर मैंने किताब पढ़ी और मुझे लगा कि ये आधुनिक भारत के पॉलिटिकल दशक की एक बहुत ही सशक्त कहानी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट कहानी है जो जिसका भाग मुझे मिलने पार्टिसिपेट करने के लिए मिल रहा है बतौर actor. And I have always reinvented myself as an actor. मेरी पहली film में मैं अट्ठाईस साल का था तो मैंने पैंसठ साल के बुज़ुर्ग की एक्टिंग की थी। तो मैंने हमेशा अनकन्वेंशनल तरीके से अपने करियर को आ, देखा है। मैंने हमेशा नए नए आयाम स्थापित करने की कोशिश की है, not for anybody else, for my own self, because I want to rediscover myself as a person, as an actor. हमारे एक्टिंग के टीचर कहा करते थे, जब तक डिफ़िकल्ट जॉब नहीं करोगे तब तक अपनी क्षमता का एहसास कैसे होगा। और कल फिर जब ट्रेलर रिलीज़ होने के बाद एक ख़त आया यूथ कांग्रेस के लीडर का, तो पहले मैंने इग्नोर किया, लेकिन धीरे धीरे हमारे यहाँ ऐसा होता है कि suddenly it became a very big news and I felt that, and आज सारा दिन सुबह से यही चल रहा है कि हम बैन film बंद कर देंगे, film रोक देंगे, अलग फ्रॉम अदर मेथड्स ऑल्सो अगर हमें फिल्में नहीं दिखाई। हमने एक बहुत ही करेक्ट कार्यप्रणाली अपनाई है जो कि एक आ, आ, मनाई जानी चाहिए, जिसमें हमने film बना के सेंसर को दिखाई और सेंसर से अप्रूवल लिया और हमने कुछ भी प्रोमो promotion नहीं किया जब तक हमको सेंसर सर्टिफिकेट ना, ट्रेलर का हमें बहुत पहले मिल चुका था लेकिन हमने फिर भी ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया।
सेंसर हाथ में नहीं आया।
आ, हमने पूरी film के सेंसर का आ, वेट किया सेंसर सर्टिफिकेट का। सेंसर सर्टिफिकेट में जो उन्होंने हमसे कट मांगे थे, जो चेंज करने को बोला था, वो हमने प्रॉपरली चेंज करके दिया है। और उसके बाद कोई तीस, तीसरी शक्ति नहीं है जो आपको कह सके कि अब ये film जो है हम आप आप हमें दिखाइए। ये बहुत ये हमको किसी ना किसी टाइम पर रोकना है। The accidental prime minister एक सिनेमा के पॉइंट ऑफ व्यू से is a revolutionary film that first time in independent India we are making a film with the real names, with the real people, based on the book, uh, lawfully bought the rights of the book uh, from Sanjay Baru uh, sir, जिन्होंने दो हज़ार चौदह में ये किताब लिखी थी। दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार अठारह तक इसके बारे में कोई बात नहीं हुई। दो हज़ार सोलह में सुनील बोरा साहब ने इकोनॉमिक टाइम्स में इसको अनाउंस किया था कि मैं ये film बना रहा हूँ। उसके बाद जब जब उन्होंने किसी भी एक्टर को साइन किया, मुझे या सूजन को या अक्षय खन्ना को या जो राहुल गांधी का रोल कर रहे हैं, जो आहाना को, जो प्रिया प्रियंका जी का रोल कर रही हैं, ये सब पब्लिक डोमेन में ये न्यूज़ थी कि ये लोग साइन हो रहे हैं, ये film बन रही है। हमने इस film पे बहुत मेहनत की है और मैंने बतौर एक्टर इस film पे छः सात महीने रिसर्च किया, because मुझे लगता है कि इस कैरेक्टर को करने के लिए बहुत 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 मेहनत करनी पड़ी। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि मेरे पैंतीस साल के करियर में और पाँच सौ पंद्रह फिल्मों में ये सबसे डिफ़िकल्ट रोल है। पॉलिटिकल फिगर करने के लिए बेन किंग्सले ने जब गांधी जी का रोल किया उसको ऑस्कर मिला। डैनियल डे लुइस ने जब अनदर रोल किया उसको ऑस्कर मिला। जब मेरिल स्ट्रीप ने मार्गरेट थैचर का रोल किया उसको ऑस्कर मिला। हम बखूबी मैं बखूबी इस रोल को अब निभा रहा हूँ और बजाय ये कि इसको बोलें कि ये film इंडिया की एंट्री होनी चाहिए फॉर ऑस्कर्स और फॉर एनी अदर रीज़न, हमारे ये कंट्रोवर्सी चल रही है कि ये film लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए या हम पिक्चर रोक देंगे। I think it's a very unfortunate thing. And आप लोग अलग अलग तरीके से मुझे फ़ोन कर रहे थे तो मुझे लगा मैं सबके सामने अपना और film का और गाड़ा साहब का और मेरे डायरेक्टर्स का और प्रोड्यूसर्स का और अदर एक्टर्स का पक्ष जो है सामने रखूं, और ये ज़रूरी है। हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करते हैं, बड़े बड़े नेता फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जो उनको सूट करता तो बोलते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए, और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जब आने की बात होती है तो बोल दिया जाता है कि हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो I think cinema has to move on, people have to move on, we have to practically show maturity and sort of allow people to make films. आज से पच्चीस साल बाद जब हिंदी फिल्मों का, आधुनिक फिल्मों का इतिहास लिखा जाएगा, accidental primieminister बारे में बोली जाए बोले जाएगा ये पहली film थी जिसमें सब, अब इसके बाद बहुत सारे लोगों पर फिल्में बननी चाहिए। We are in the world of biopics now, we can not. अगर हम मिल्खा सिंह की film पे बायोपिक बनाते हैं तो उसका नाम इस्तेमाल करते हैं, अगर हम ठाकरे साहब की film बनाते हैं तो उसका नाम इस्तेमाल करते हैं, अगर हम मैथमेटिशियन पर कोई film बनाते हैं उसका नाम इस्तेमाल करते हैं। Why can't we make a film about political Decade where we show what happens actually in P M O, what happens among the people, what happens in the Rajniti. So we have basically done that, and that's exactly my point is. Uh, इसके अलावा आप कुछ कहना चाहेंगे?
Uh, Anupam sir, but will there
ये let, let, I let, let him sort.
मैं अ, सबसे पहले तो thanks सबको, और अ, मैं ये बोलना चाहूँगा कि
कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, प्लीज पीछे।
सबसे पहले तो thanks सबको, और अ, मैं ये बोलना चाहूँगा कि हमारी कंपनी पेन बहुत सारी फिल्में रिलीज़ करती है हर साल, दस से बारह फिल्में तो मिनिमम हम रिलीज़ करते हैं। और इस film के लिए ख़ास the accidental prime minister के लिए बोलना चाहूँगा कि विजय गुट्टे जी ने बहुत पहली बात तो हिम्मत करके ये film बनाई होगी और इतने आर्टिस्टों को कन्विंस करके जोड़ा होगा। सुनील बोरा का सपना था ये film बनानी चाहिए, और हमारे पास ये जब film लेके आए रिलीज़ करने के लिए, जब हम जुड़े तो हमने उनके साथ जो हमें आज तक की समझ है कि हमारी जो इंडिया की एजेंसी है जिससे हम बंधित है वो सेंसर बोर्ड है। सेंसर बोर्ड हमारे को सेंसर देता है, तब जाके हम film पब्लिकली रिलीज़ कर सकते हैं। ये आज तक का हमने इतिहास देखा है। और इस film में हमने वही कंडीशन सुनील बोरा पे डाली थी कि जब तक सेंसर नहीं आएगी हाथ में, मैं इसका प्रोमो लॉन्च नहीं होने दूंगा। कुदरत से ये सत्ताईस तारीख को ही सेंसर मिला film का, और उसी दिन हमने ये प्रोमो लॉन्च किया। अदरवाइज़ ये film रिलीज़ करने के लिए हमारे पास दिसंबर में रिलीज़ हो सकती थी। ये प्रोमो तीन महीने से प्रोमो का सेंसर हमारे हाथ में था। कोई पॉलिटिकल इशू ना इसको लेना चाहिए, अदरवाइज़ हम ग्यारह तारीख से रिज़ल्ट आने से पहले भी रिलीज़ कर सकते थे। ये film इंडिपेंडेंट देखनी चाहिए। और अगर ये स्टेट वाले या दूसरे लोग जैसे बोलते हैं, मुझे लगता है कि इंडिया की, जैसे अभी हम इसको ओवरसीज़ भी करने वाले हैं आठ फरवरी को, तो हर एक के अपने अपने कानून है। अमेरिका में रिलीज़ करनी है तो उसके लिए अलग कानून है, यू के में रिलीज़ करनी है तो अलग कानून है, दुबई में रिलीज़ करनी है तो अलग कानून है। वो हर कानून का मेन मकसद होता है कि हमको सेंसर लेना होता है हर कंट्री का, और इसीलिए हम लोग के पास टाइम नहीं था। अदरवाइज़ हम शायद इसको पूरे वर्ल्ड में एक साथ ले जा सकते थे, क्योंकि इसकी तमिल और तेलुगु डबिंग भी हो रही है, इंग्लिश में ये film शूट हुई है, जिसके इतने सारे इन लोगों के पैसे लगे होंगे, उसके बावजूद हमने बोला कि हम इंग्लिश नहीं करेंगे क्योंकि इतना टाइम नहीं बच रहा हमारे पास, क्योंकि एक हिंदी को रिलीज़ करने में भी इतना टाइम चाहिए।
और इंग्लिश में भी ये film बनी है, शूट हुई।
तो हम ग्यारह जनवरी को ये film ला रहे हैं इंडिया में। हम पहले हिंदी रिलीज़ करेंगे और आठ फरवरी को हम इंग्लिश, तमिल, तेलुगु ये तीनों रिलीज़ करेंगे इंडिया में, और ओवरसीज़ में चारों लैंग्वेज हम आठ फरवरी को करेंगे।
आप बोलिए।
Anupam sir, uh, will there be a special screening for And if yes, uh, when do you plan to?
No, why should have we have special? कल को फिर बोलें, फिर हम फिर सेंसर बोर्ड का क्या फ़ायदा है? The only person, if he asked me that I would like to have a screening, not to sort of ask him whether it is right or not, is Doctor Manmohan Singh. Because मुझे लगता है कि उनको ये film अगर देखेंगे,
सर, कांग्रेस ने ऑफिशियली अपने आप को इससे डिस्टेंस कर लिया पूरी कंट्रोवर्सी से, एंड कांग्रेस हैज़ सेड कि या सो बेसिकली उन्होंने कहा है कि बेसिकली सबको अपनी film बनाने का अधिकार है और इसके वजह से हम इसमें कंट्रोवर्सी में किसी भी तरीके से नहीं जाना चाहते, खास करके जो सत्यजीत तांबे का जो स्टेटमेंट आया था कल, जो लेटर उन्होंने लिखा है उसको लेकर, और स्पेसिफिकली कहा है कि कांग्रेस का इस film को किसी भी तरीके से विरोध नहीं है।
बड़ी अच्छी बात है अगर कर लिया।
आपकी कोई प्रतिक्रिया
नहीं, बड़ी अच्छी बात है अगर they should they should control their people.
तो इस पर मैं बोलना चाहूँगा, ये यूथ कांग्रेस अलग होता है क्या?
नहीं? नहीं, उसके बाद Congress ने officially कहा है कि हम हम इस पे
He's withdrawn his
क्योंकि उस पर उनका सिंबल नहीं था ये लेटर पे, तो मुझे समझ नहीं आया।
किसी भी नहीं, सही बात है, मैं आपको वही कह रहा हूँ कि कल जो लेटर आया था उसके बाद आज दोपहर को कांग्रेस ने कहा है कि हमारा इस film को विरोध नहीं है और ना ही हम इस।
तो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है, इतनी अगर पॉजिटिव बात है हमारे लिए तो ऐसा ही स्टैंड हर पार्टी ने लेना चाहिए।
I think that's a great I think that's a great news if uh, uh, Congress party has said that uh, they should not, they should in fact encourage it. Doctor Manmohan Singh was not only the Congress party's uh, prime minister, he was the prime minister of the whole country. They should encourage people, or every party should encourage people to sort of watch it. अब वो पहले से decide कर रहे हैं। I was reading some people's uh, Twitters, this thing that it's a fake movies, it's a fake this thing, it's something like that. So I think we should not pay attention to that. If that is what they have said, I, I think it's a great, great thing.
बहुत अच्छी बात है, हम
Uh,
So, but also many senior Congress leaders who have seen the trailer have said that this looks fictionalized, this doesn't look true, especially those Congress leaders who've claimed to work in P M O at that time.
appreciate करते हैं।
so that's all right, let them see the film. अभी आप जब it's like uh, saying that जी आप छोटी सी चीज़ कर रहे हैं, उसमें हम जितनी बातें होंगी उनको बोलने दीजिए। Let film not, we are not saying that आपके बोलने पर film का फेट डिपेंड करता है। हमने film बनाई है, हम लोगों को परोसेंगे, कुछ लोगों को।
filmiadda से प्रियंका की रिपोर्ट।